यह हमारी गंगा है आप नहीं जानते इसे क्योंकि बहुत साधारण डड़की है यह यह तो हजारों गंगाएं हैं हमारे देश में जो सिर्फ रोना जानती है पर इसकी कहानी और गंगाओं से अलग है इसका और मेरा बहुत गहरा संबंद है बहुत नजदीक से देखा है मैंने इसे इसका लड़पन इसकी मासूमियत इसके सपने साब जानता हूँ मैं यह है गंगा के मास्टर जी गंगा को गंगा बनाने का श्रेय इन ही को जाता है गंगा को पढ़ाना हिम्मत बनाना समय समय पर सही राह दिखाना जैसे इनके जीवन का लक्ष हो यह है गंगा की शारदा दीदी बेचारी बाल वित्वा है गाओं के ठाकुर की बेटी होने की वज़े से पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी रूडी वादी परंपराओं से जकड़ी हुई है यह बच्पन से मेरे घाट पर अपनी मा के साथ फूल बेचने आती है तब से जानता हूँ मैं इसे इसे बंदरों के साथ खेलते हुए आते जाते लोगों के साथ अठखेलियां करते हुए देखा है मैंने यह जितनी मासूम है उतनी ही महत्व कांक्शी भी घाट पर आते ही सबसे पहले कठिन सीड़ियां चड़कर उंचाई पर पहुँच जाती है जिसे देखकर मैं महसूस करता हूँ कि ये मासून गंगा जिंदगी की सारी कठिनाईयों, सारे बंधनों को तोड़कर, सारे संघर्षों को जीत कर इतनी उचाई पर पहुँचना चाहती है, जहां से इसे पूरी दुनिया नज़र आए मा की गोद में पली, पिता के होते हुए भी पिता के प्यार से वंचित रही क्योंकि पिता ठाकुर के डर से अक्सर गाउं से बाहर रहा करते थे एक दिन ये अपने पिता को पा गई पर मुर्दा, इसके पिता ने ठाकुर के डर से आत्महत्या कर ली थी, उस दिन इसने मा का असली रूप देखा था जाकुर बाहर निकल, बाहर निकल जाकुर, बाहर निकल, बाहर निकल, देख विस तरह एक गुलाब, तेरी गुलामी ठोड़ने जा रहा है हिसाब नहीं चुकाएगा इसने, अब ये चला गया ना तुम फिर लाटके नहीं आएगा इसका एक एक रुआ, तरह जुलू की कहानी कह रहा है अब बाहर निकल, बुच्छी, देख, जिस जवीन के लिए तुलो का मारा ही से एक दिद, एक दिन महीं मिल जाओं के तुम ना अरा चूड़िया पैनली क्या, मेरी आवाज सुखे, साफ सुखे क्या क्या तुम लगो पैसे जिए नाखोगा तुम आता नाखोगा तुम आता पैसे पैसे लिए लिए नाखोगा तुम लोगी ना... देखो, देखो गावाल, हो त पड़ा है न, हो मेरा मारत है, मेरा मारत है अरे एक दिन तुम सब का यही अंजाम होगा कब तक पापी धाकूर का जुलम से होगे अरे जो अजगर की तरह इस गाउ पे पैठा हुआ है मज ए खूग दी देए कि सारा गल सारा गाउ होड़ा पिया अरे मेरी बात संचो अगर इस सब से सर उठागे जीना चाते हो तो कुचल डाला उस नाग का भन तुम लोग यू मुर्दे की तरह आखे भाड़ भाड़ के मुसे क्यो देख रहे हो मेरी बात समझ्झे की कोशिच क्यो नहीं करते क्यों नहीं करते क्यों नहीं क्यों एक तरह की क्यों ऐपी सब्ज़ एन अपी इन 另ोग आगक उज एम आपने समझ्झे आपी सम्झाना कियो हम यहांग हम एक भांग हुआ मैं एक रागची हाँ कर दोचारी में एक एक रागची सक्ट्षिक परिपे दूखे लिए अवागष एक जवागए हागग हागग जोज हुड रागग है। माष्टर्शी चुम अड़ा उंड़ी जिले नगारी झाली परिमा निले क्रेशी के लुड़ू माष्टर्शी, पाइचर्शी, माष्टर्शी माष्टर्शी, पाइचर्शी मास्टर जी नहीं तुम्हें बोली मास्टर जी लो आपके पूल ज़र पन लाइब आज सवेर सवेर कैसे है उका है ना कि आज कार्थिक पूर निमा है इसलिए मैं माई के साथ सहर जाकर पूल बेचूंगी सहर नहीं शहर सहर सहर शहर सहर अच्छा बोई क्या बोगा है मैं सवेर शवेर इसलिए आई कि मैं आज पाठ साल नहीं आ सकती मैं साथ सफाई करके चली जाओंगी शहर और सबसुलेगा चल्ड़ साथ सफाई कर चल्ड़ दीदिया दीदिया अरे ओ दीदिया, अरे ओ ठकुरा इनकी बिठिया जी डीदी क्या है? क्यों चिला रही है? चिला होंगी नहीं, तो फिर इंदम उटी ओ दिवारों के उसकी सुनोगी कैसे? तुझे कितनी बार मना किया है न, या मत आया कर क्यों न आओ, क्या तुम सच्चे दिल से कह रहे हो दिजी, नहीं दे, वो क्या न, बापू की कहने में आकर ही तुमने आपने ही हाल बना रखा है, सच कहते हूं जीडिया, अगर तुम्हारे बदन पर इस सफेर साडी न होती न, जीडिया एक मिधार दिखा, एक, यह देखो, कितने संदर लगता है, किस न, इस सब मत कर, बेखा किस अपने मत दिखा, किसे ने देख रिया तो, अच्छा इबता, तु यहां रोज रोज क्यों आया करती है, तो कहा है न दिदिया, कि मैं रोज शवेरे शवेरे तुम्हारा चान सा चहरा देखना चाहती हूं, नहीं दे शबेशरबे रोखकर तुम्हारा चांद जाइड सा चाहरा देखना तो मेरा दिन समझ जाता है तो यहां यहां यह बात है, इलो फूल, इलो फूल और हमें जाई दो कि जाई दो ना थो जाना अरे वारे था कुराइन के पेटियाजी फूल दी ले थो और हमें मजूरी भी नहीं देथ कि विद्धाई दू कि द्या और ग्यान बाटने के लिए है लेकिन लोगों में उसे पाने के लिए रुची तो होनी चाहिए कि पढ़ाई कोई पानी की तरह नहीं है कि आकाश से बरसता रहेगा जिसका मन किया लोटा आगे किया और भर लिया जिसका मन किया खड़ा देखता रहा अरे मैं तुम्हें ग्यान दूँगा लेकिन तुम मुझे ध्यान तो दो समय तो दो कि पीस की कक्षा में गिंती के साथ लोग है बहुत शरम की बात तुम भी क्यों आए हो जाओ कार्तिक पूर्णिमा का मिला देखने जाओ अपने माबाप के साथ फूलोगा अरे जाओ बैठी क्यों नहीं पालूँगा मैं अजाने इने कब अकल आएगी कि लोग इतना भी नहीं समझते कि ये तो क्यारियों में फूल की तरह हैं जैसे वो क्यारियों में खिलते हैं पाट्शाला में बच्चे खिलते हैं मैं तो हार्ग्या भगवन तुई समझाए हैं हुआ है हुआ है आण हुआ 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 ए था हे हुआ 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 अरो मतोट रहिए लिन Bu के लिए करते लिक कर दो वन लुऻ बैटो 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 शार्दा बेटी किसमत का लिखा कोई नहीं मिठा सकता हमें इस बात का दुख है कि चोटी सी उमर में तुम इस सफेद साही का पूच तो भागी का लिखा समझ के फिसे लोंगी बापो पर इतना पढ़ने लिखने के बाद भी घर में इस तरब बंद रहना अच्छा नहीं लगता बापो बैश घर से बाहर जाना चाहती हो काउ में जाकर बच्चों को पढ़ाना चाहती हूं मास्टर जी कहते है ग्यान बाटने से बढ़ता है मास्टर जी ये मास्टर मास्टर क्या जाने हमारे घराने के परमपराओं को विखी क्या मैं नहीं चाहता कि तुम दुखी ना हो क्या मैं नहीं चाहता कि तुम्हें किसी बात की तकलीफ ना हो लेकिन लेकिन हम ऐसा कुछ नहीं चाहते हम नहीं चाहते कि तुम्हें ऐसा कोई कदम उठाओ की कि समाज को हमारी तरफ उंगली उठाने का मौका मिले हमारी प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचे हम मजबूर हैं बिटी हमें मालूम है कि हमारी बातों से तुम्हें तकलीफ होती होगी किन्तु हम इस बात की अजासत नहीं दे सकते तुम्हें हो सकता हमें बाफ करते हैं आमेटी हो सकता हमें कि इस बार मेले में पहले जैसी रोनक नहीं रही है अरे जमाना बदल रहा है अरे जमाना तो बदल रहा है लेकिन तू लोग नहीं बदलोगे जिसने वैं इस बैठो स tekrarए कि जब मायको सuli रहा है ये जिन करने के वाद एक शाथ बैठकर oh क्यों करना कैसे रहा है यहा है दरभी बद्धाई लिखाई के ज्यादा मने वह सतवए पड़ transferring जोड़ा है अगर तुम ही लोग अपने बच्चों को पढ़ने ना भेज कर मेला गुमाऊगे तो मेरे यहां रहने का तो कोई अर्थी नहीं है ना यह पाटशाला तो बंदो जाएगी नहीं नहीं मास्टर जी नहीं आप निराज मत होईए कल से बच्चे जाएंगे जाएंगे मास्टर जी बस खाना भी तयार हो जा रहा है आप खाके जाएगा कल नहीं आई ना तु पढ़ने है तो पिटाई करूंगा तेरी से रोड़ांगे मास्टर जी ऑटर जाएगा कला कला कि खाएग Larry ठे ऐाएगो बस घाएगा का सफे मास्टर जाएगा कला कर स में मास्टर to माई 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 क्या है भी बाबा कहा होंगे क्यों वो क्या है न मैं सोच रही थी कि बाबा कैसे होंगे वो जगा कैसे होगी बाबा को कौन खाना देता होगा या नहीं बिट्या वो जगा बहुत अच्छी है बहुत अच्छी वहां चारो तरफ खुशिया ही खुशिया है सब एक बराबर कोई भेदभाव नहीं वहां भूक नहीं लगती प्यास नहीं लगती वहां ठाकुर नहीं है और नहीं ठाकुर के जुल्म वहां चड़िया हैं भजन गाकर उठाती हैं और परिया लोरी काकर सुलाती है अच्छा माई वह इतनी अच्छी जगह है तो फिर मुझे लेकर वहां जरू न जी बेटा ऐसो नहीं कहते हैं वहां भगवान की मर्जी के बिना नहीं जा सकते न नहीं क्या हम वैसे जगह यहां बना सकते हैं हाँ क्यों नहीं कैसे पर्ड लिखकर सब मिल जुलकर ऐसी जगह यहां बन सकती है चला सोजा कल पाट साले जाना है चलाजा काम अब अब कि का कि कि तो यह जो ती नहीं जोड़ा पूल तब तक हमें खूल लाकर देती रहेगी जब तक हम सस्रूल ना जाए या तुमस्रूल ना जाए लिए फिर कभी एसी बात मत करना ठीक है नहीं करूंगी फॉ का है न दीदिया, माई मुझे बता रही थी कि बापु एक बहुत अच्छी जगा गया है, वहाँ खुश्यां ही खुश्यां है, वहाँ खुश्यां है न भूक लगती है न प्यास न कोई भेग भाव है, वहाँ पास प्यार ही प्यार है और मैं दिदिया, वहाँ चेडिया आपस में बाते करती है और परिया लोरी सुनाती है दिदिया, चली से मुझे मजूरी दे दो, मैं मास्टर जी के पास जाओंगी मास्टर जी से सीखूंगी कि वो जगह यहां कैसे बनाए ताकि मैं अपने बापो को यहां बोला सकूँ मजूरी दे दो, मजूरी दे दो, मजूरी दो, न हम जाए एक अज़ा मजूरी दे दो, हम जाए शिक्षा का सबसे बड़ा उप्देश यह है आदमी को आत्मनिर्भर बनाना आप जैसे बालिक बालिकाओं को इस काबिल बनाना कि वो अपने पैरों पर खड़ा हो सकते अपना भला बुरा खुद सोच सके एक पड़े लिखे और अनपड़ में उतना ही फर्क है जितना फर्क एक जानवर और एक इंसान में है कौन है आप लोग थाकोष साब क्या दमी है तो है वेली बनाए ठाकोष सामने किसे आपको मैं पाठ शाला खट्म करके चला आओंगा पाठ शाला तो अभी पंत करनी पड़ेगी तो प्रक भी ठाकोष सामने आपको अभी बनाया है इन कीडे मगरों को आप जाने के लिए कहें एए जा बच्छा तुम लोग घर को जाओ कल समय से पाच्छा ला जाना जाओ गवड़ा यह नहीं मास्टर जी आपको मारने के लिए नहीं बुलाया है मास्टर जी हमने नेने किया है कि पाच्छाला को बंद कर दिया जाए क्या मगर क्यों ठाकुर साब यह सवाल पूछने का आपको कोई हख नहीं है बेशक नहीं है आप इस गाओं के अन्न दाता है सरपंच है आपको यह हक है इसलिए इसलिए हम पाच्छाला को बंद कर रहे हैं भई हमें उस जमीन पर खल्यान मनाना है देखो खेती कट गई है पूरी आपके पास तो बहुत सी जमीने हैं आप अपना खल्यान कहीं भी खोल सकते हैं वो छोटा सा टुकड़ा अगर मगर कुछ नहीं पाच्छाला बंद होगी तो बंद होगी बस इतना कठोर ना बने ठाको साब जरौन बच्चों के बारे में सोचिए आप इस गाउं के सरपंच हैं अरे सरपंच तो बाप के सामान होता है कौन बाप ये चाहेगा कि उसकी संतान अंपड़ो मैंने कोई डिग्री हासिल नहीं किये नहीं वो बच्चे कोई डिग्री हासिल करना चाहते है बस वो अपना नाम भर लिखना सीख ले दो और दो चार गिना सीख ले आपका बात एहसान होगा ठाकुर साब बस वो कुछ सी आप पहले ठाकुर नहीं है ठाकुर साब जहा आप उनसे अंगूठा लगवाते हैं अगर वहाँ वो दस्तकत करने लगे तो जरा सोचिए ठाकुर साब ठाकुर साब, मैंने जिन्दगी बहर सिर्फ पढ़ाई का काम किया है आपकी रोटियों पर पलाओं मैं अब हमें खेतों में जाके हल तो जोट नहीं सकता ना वो दिन याद कीजिए ठाकुर साब जब आपके पूछ पिता जी ने वो पाठशाला स्थापिन की थी मेरे पिता जी वहाँ पढ़ाते थे ठाकुर साब हम तो दोनों एक साथ पढ़े हैं वहाँ पे तब तो हमारे पीच में ऐसी कोई बात नहीं थी तो फिर अब क्यों ठाकुर साब मास्टर जी तब की बात और थी अब की बात और है तब हम कुवर रुआ करते थे अब तो वही राजा है राजह को काम प्रजह के हित्मे सोचना है नकि मास्टर जी बहुत हुआ आपका भाषन चलिएposition आप जाईए एब कहीं और अपनी वेवस्था कीजिए कि मास्टर जी मास्टर जी मेरी बेटी ने जो कुछ भी सीखा है वो आप से ही सीखा है उसकी तरफ से ये गुरु दक्षन स्विकार कर लीजिए मैं किसी ऐसी चीज को हाथ नहीं लगाँगा जिसे ठाकुर का नाता हो ये पैसा ठाकुर साहब का नहीं है ये शार्दा की नानी ने उसे दिये थे स्विकार कर लीजे मास्टर साहब मास्टर जी इनोंने जो कुछ भी आपके साथ में किया उसके लिए मैं आप से शमा चाहते हूँ ये वैसे आप मी नहीं है जैसे दिप्पे है जन्ता जन्ता हमारा परिवार इस इलागे का सर्मशेश परिवार है ना? तो? जो जीज हम डान दे सकते हैं उसे क्या इस तरह से चीन लेना अच्छा है किसकी बात कर रही हो तुम? जमीन के उस टुकरे की जहां पाठशाला है तुम दोनों माबेटी एक बात काल खुल कर सुन्दो औरत का संसार उसकी दुनिया घर की चार दिवारे के अंदर होती है यहां तक किसास भी लेना बहार के फैसले में तक खलंदा से की तो मुससे बुरा कोई नहीं होगा और शारदा हमने तुम्हें पढ़ना लिखाया इसलिए सिखाया कि तुम हमारी खलाफत करो लड़की हो लड़की बनी रहो तुम्हारी दुनिया चौकट के इस पार है और हमारी दुनिया चौकट के बाहर अगर लक्षवंड रेखा को पार करने की कोशिच कही तो एक बात काउन खोल कर सुन लो अनत हो जाएगा अनत हो जाएगा राम जी वन क्यों गय थे मास्टर जी मास्टर जी देश निकारा किसे कहते हैं कंत मामा इकने जारन क्यों थे मास्टर जी मास्टर जी ये बताओ दूसरों का हक मारना इतनी बुरी बात क्यों होती है माई माई पता नहीं क्यों ठाकुर ने मास्टर जी को बुलाया था बहुत देर हो गई अब तक मास्टर जी लोटे नहीं कुछ हुआ होगा अरे मास्टर जी का नाम लिया मास्टर जी आ गए आये मास्टर जी का बात है मास्टर जी ठाकुर कह बुलाय रहा इस बस्ती का ठाकुर घराना नहीं चाहता कि यहां शिक्षा की रोशनी पहले काले अक्षरों के सामने अंगूठा लगाना तो बहुत आसान होता है लेकिन अस्ताक्षर करने वाले तो सवाल पूछ सकते हैं जिसके जवाब ठाकुर घराने के पास नहीं ठाकुर घराना कहे कहते सा वह बदमाश ठाकुर उसी का तो कानून चलता है इसलिए तो यह सब हो रहा है यह कहा हो रहा है पाटशाला बंद हो गई है यहीं मरत उसे और और मुझे एक गांट छोड़ने के लिए कह गया है अजया बंद हो रहा है वहा है वहा है अजया बंद है आग्या रहा है जाग्या ग्लाव जहां जिसका जितना दाना पानी लिखा होता है ना नहीं मिलता है पिर कुछ की तैयारी तो करने ही पड़ती है मस्टर जी पाठ्षाला बंद हुई है लेकिन शिक्षा के जरूरत में कमी नहीं आई है हम लोग की आज हमारी जो दुड़गर्शा है तो सिर्फ अग्यान की वज़े से ही तो है मस्टर जी हम लोग जमीन जोतने वाले मंदूर है हमें हमारे कमाई का हिस्सा तो मिलना ही चाहिए ना तुभारे बोलने से क्या होता है ठाकुर माने तब ना अरे देख लेना एक ना एक दिन मों जरूर मानेगा और हमें हमें हमारे जमीन का हिस्सा मिलेगा और जिस दिन हमें अपना जमीन का हिस्सा मिलेगा न हम आप पाठ्शाला बनाएंगे और मास्टर जी आप ही पढ़ाएंगे हुआ हाँ मैं यह तो नहीं जानता कि मेरी मेरी उम्र कितनी बाकी है लेकिन उस दिन तक जरूर जीना चाहूंगा जिस दिन तेरा यह सपना पूरा होगा मास्ट जी यह थोड़ा सा बहुत कुछ दिया है तुम लोगों ने बहुत कुछ लेकिन मैं तो कुछ लोटा नहीं पाया और अब विदाई का समय आगया क्षमा करना क्षमा करना क्षमा करना क्षमा करना के अरिद्ट क्षमा करना कि यह एक प्रिंसिपल साफ समिल्ला है कि अच्छा मिलना है अच्छा मैं देखता हूँ कि अच्छा में आपको पहचाना रही है मुझे नहीं पहचाना मैंने तुम्हारी अक्षरों से पहचान करवाई और तुम्हें मुझे लगी गुरुजी आप फिराशी गुरुजी आप विराशी गुरुजी गुरुजी कैसे है आप मैं अच्छा हूँ बिटा वो क्या है ठाकुर में स्कूल बन कर दिया है गाउ में तो बच्चों को पढ़ाने के लावा तो और कुछ मुझे आता ही नहीं इसलिए यहां चला आया इस स्कूल में या कहीं और अगर तुम कुछ काम लगवाद हो तो गुरुजी आप तो जानते हैं कि सरकारी स्कूलों में इगरी वाले मास्टर रखे जाते हैं हाँ लेकिन गुरुजी मुझे आपकी योगिता पर जरा भी संदेहने परन खानून तो कानून होता है ना गुरुजी अरे ये कैसा कानून हो गया बिटा सोने को भी घरा होने का प्रमान देना पालेगा गुरुजी अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक बात कहूं हाँ जब तक आपका इंतिजाम कहीं और नहीं हो जाता आप रुक क्यों गए बोलो गुरुजी यहां गुरुजी रजिस्टर और घंटी बजाने का काम आप कर सकते है काम कुई छोटा बड़ा नहीं होता बेटा मैं कुछ भी काम कर लोंगा रामू जी साओ आज से गुरुजी तुम्हारे बगरवाले कमरे में रहेंगी इन्हें वहां ले जागर अपना कमरा दिखा दो और इनके खाने पीने का इंतिजाम तुम्हारे उपर बगा पाई जी अच्छा गुरुजी जाले है पकराफ कर दो कर दो कर दो कर दो कि विद्या और ग्यान बाटने के लिए है लेकिन लोगों में उसे पाने के लिए रुची तो होनी चाहिए पढ़ाई कोई पानी की तरह नहीं है यह आकाश से बरसता रहेगा जिसका मन किया लोटा आगे किया और भर लिया जिसका मन किया खड़ा देखता रहा अरे मैं तुम्हें ग्यान दूँगा लेकिन तुम मुझे ध्यान तो दो समय तो दो बीस की कख्षा में गिंती के साथ लोगों और शरम की बात है काका काका चलिए जल्वान से लिए का चलिए अर्च का अरवता इजाओां अर्च करेश़ के लिए कवाशन अर्च करेश़ के चलिए मास्टर जी कि आज भी कोई खबर नहीं मिली माई क्या थाकुर सच में इतना शक्रिशाली है बिटिया वो तो बहुत बड़ा राक्षस है राक्षस तो फिर हम उनके हाथ कैसे लगे हमारे पुर्वजों को थाकुर के पुर्वज ले आये थे खेती करने ये कहके कि फसल में उनका हिस्सा होगा तो फिर क्या हुआ? फिर क्या? कोई समझदार होता तो पूछता ना थाकुर ने जो लिख दिया वो सही थाकुर ने जो दे दिया वो हिस्सा अरे घिसनी हमें ये संधेरे से निखलना होगा भी क्या कैसे माई समझदार होके जा तु जल चावल धोके ला तरकारी तो बन गई है जी माई जिसको कुछ नहीं चाहिए वो ही शेहनशा होता है ये बात किसे कही है गलत अजया जिन्वा ले गलत गलत ये बात कही है स्वामी राम सीरत ने गलत मास्टर महोदय जिसको कुछ नहीं चाहिए वही शेहनशा है ये बात बचो रहीम जी ने कही है और जो नहीं मांगता है लक्षमी उसकी दासी हो जाती है ये राम तीरत जी ने कहा है आप कौन होते हैं यहां आकर मुझे सिखाने वाले आपकी शिगायत करूंगा हैड मास्तर से मैं जाएए अपना काम कीजिए प्रणा गुरु जी गुरु जी घाट के किनारे जो मंदिर है वही पर एके स्कूल भी है मैंने आपकी वहीं पर वेवस्ता कर दी है आप वहीं रहे और वहीं पढ़ाईए अच्छा बहुत अच्छा बेवी पढ़ा में पीटा कई बहुत अच्छा बढ़ा प्रणा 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 मास्टूची बाई लगू मास्टूची आप यहां कहा रहते इसे मंदेद देख रही हो ना यहां एक ज्ञान भादन है वही रहता हूँ लोग आते हैं जो मेरे पास है मैं बागता हूँ तुम सुनाओ कैसी हो मास्टूची आपने कहा था कठिनाई इंसान को शक्ति देते है कठिनाई भी है शक्ति भी है और लड़ाई भी जारी है और यह लड़ाई मैं मरते दम तक लड़ती रहोंगी और मेरे बाद भी लड़ाई जारी रहे इसलिए मैं घिसनी को कुछ सिखाना चाहती हूँ मैं उसे आपके पास लेओ हाँ जरूर तुम्हे उसे कली ले आऊँगी अच्छा प्रणाम धर्म और कर्म में उतना ही साथ है जितना व्रिक्ष की लकड़ी और छाल में है जहसे मानल ठर्ती में बीज बोता है पानी डालता है ये उसका कर्म है बीज पौधा बनता है फल देता है ये बीज और धर्ती का धर्म है जिता में भगवान श्रीकृष्ण ने कहा है कार्य कर्म कर्म फल की इच्छा मत करो ये बात बीज, धर्ती और पौदे के उधारन से सही से धर्ती है समझें फल की आशा इसलिए नहीं करनी चाहिए कि धर्ती का वो कोना जहां तुमने वो बीज उगाया है अगर वो बंजर निकला या बीज में कोई खराबी हो तब तुम्हें निराशा होगी निराशा से मुक्ती पाने के लिए आशा का त्याग करना बहुत ज़रूरी है समझ गए ना? जाओ, आज बस इतना है परणाम मास्टर जी परणाम, परणाम परणाम, मास्टर जी जी तीने मैटा मास्टर जी, इसने तो आपको फूल दिया मैं तो इसे ही सौप रही हूँ, इसे इतना सिखाओ, ताकि ये गाओंवालों के लिए देवी बच जाए अले बाव मैनी, बहुत बड़े-बड़े सपने देखने लगे तू मास्टर जी, हमारी जीवन में तो सपने ही है, जहाँ ठाकूर का राज नहीं चलता मैं तो यहीं बैठ, मैं फूल बेच कर आती हूँ, प्रणाम बैठ, बैठ, बैठ तू एक फूल है, तेरे घरवाले फूलों का कारोवार करते है, फूलों से रोजी रोटी कमाते हूँ तो मैं तुझे फूलों के माध्यम से ही पढ़ना सिखाऊ, ठीक है अच्छा पता, इस माला में कितने फूल है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, तस, क्यारा, पारा, तेरा, चौदा, फंदा, सोला बच्छे, अच्छा, अभी देख इस में से मैंने एक और दो फूल निकाल ले, तो भी कितने बच्छे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, तस, ग्यारा, पारा, तेरा, चौदा आट, आट, पांच, यारा, बारा, तेरा, चौदा इससे दो और गयार, जल्दी बटा जल्दी, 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 जल्दी बारा देख आख बस! बस! दीदी, वो दीदी, बुद्वा, कहो बुद्वा, हम्रे फेकुआ की तबियत बहुत खराब है, उसे लेकर दवा खाने जाना है, और हम्रे पास फुटी कवडी भी नहीं है दीदी, ठाकूर के पास गई थी, मगर उसने मना कर दिया, उल्टे उसने पिछले कर्ज की याद दिला दी, जिसे चुकाते चुकाते हमारी नजाने कितनी पीडियां बीच जाएंगी, मेरा तो सारा फूल भी उसकी मंडी में चला जाता है, दीदी, तुम तो अपने घाट पर फूल बेचती हो ना, कुछ पैसे जाएंगी, हमार मेधा क्लो नगने नगारी तीदी, हमारा उन्ना राएंगी? तलज्दी, तलज्चर चलाएंगी, यहतना घ्ल spider वे संप एडिए मैंने प्मादी इला मासर जी मासर जी क्या मैं खूरा हूँ मैं रोज गंगा सनान करती हूँ और रोज भगवान को फूल भी चड़ाती हूँ फिर उस पंदित को दुबारा सनान क्यों करना पड़ा हूँ मेरे छूने से क्योंकि बेटा उसके मन में खोट है भेदभाव है भगवान के चर्णों में फूल चड़ाने के लिए तुछ से लेते हैं छू जाने पर उन्हें दोबारा सनान करना पड़ता है कैसा हाड अंबर है तुछ चिंता है चल कक्षा का समय हो गया इसने कोई भी चीज बाटने से घटी है लेकिन ग्यान ग्यान बाटने से बढ़ता है मैं तुझे ग्यान दे रहा हूँ तू औरों को ग्यान देना जितना ग्यान बाटेगी उतना ही तेरा ग्यान और बढ़ेगा आज से तेरा एक काम है, मैं तुझे यहां जो भी सिखाऊंगा, तु बही जाकर गाओंवालों को सिखाईगा, ठीक है, अच्छा बता पढ़के क्या लिखा है? खो, छोटी एकी मातरा खिल, छो, नो, परी एकी मातरा नी, घिस, घिस, घिसनी, घिसनी, यह तो मेरा नाम है, वास्टो जी यह तो मेरा नाम है, अच्छा च्री देख, अब मैंने इसको मिटा दिया, अब तु मेरे को लिख के बता, एर मैनी, और तुम सब लग साहर में फूल बेचने वालों, कान खोल कर सुन लो, साहर में फूल बेचना आगा, बंद नहीं करोगे, तो घर और जमीन, दोनों खाली करना पड़ेगा, का है, जमीन तेरे बाप की है का, मेरे बाप की नहीं, बलकि तुम सब के बाप ठाकुर सहाब की है, जो यहां के मालिक है, अरे कौन बनाया उसे मालिक, अरे तेरे बाप दादाओं ने, जिनके अंगूर ठेके निसान, उनकी पोथ्यों पे लगे हुए है, तो जाके जला दे हूँ पोथिया, जिसमें हमारी और हमारे आने वाली पीडियों की जिंदगी दभी है, और कहें देना तेरे ठाकुर से, कि जमीन जोतने वाले की है, और जानवर पालने वाले की, ऐ मैनी, अगर इतनी ही मत है न, तो यही बात चाह करके ठाकुर साब से कहा देना, अरे जा जा ठाकुर के चुए, ठीक है, ठीक है, चलो, पारा रवा मैया के ओलियां, अपनी चाहुतियां से बोले मारी मैयाओं की हा माले बन, तो हरा गाजा भारा रवा माले निहा माले बन, तुमको बहुत-बहुत धन्यवाद है, हमार ठेकवा एकदम ठीकवाई गवाँखर है, यह तो भगवान जी गया है, लेकिन हम लोग कब तक इस तरह दूसरों के सामने हाथ पहलाते रहेंगे, हमें अपने लिए कुछ करना होगा, हम कर भी क्या सकते हैं दीदी, फूल उगाओ, और ठाकुल को दे दो, यही हमारा जीवन चक्र है, अरे इस चक्र को तोड़ना होगा, कैसे? मास्टर जी से मिलके हम लोग पूछेंगे, हाँ, तुम सब को चावे सामने हावेली बुलाया है, शैतान दर्शन देने वाले हैं, अरे जा जा आएंगे हम बाद में, आज विचारू कर हुमन माही, सोच जो गुतसरत न पुनाही, सोच ये विप्रजो वेद भी हीना, तजी नीजी धरम विशय लेलीना, सोच ये ने प्रति जो नीती न जाना, जही न प्रजाप्रिय प्रान समाना, सोच ये वैसू कृपन धन वानू, भगवान ने हमें तुम लोगों का अन्नदाता बनाया है, ना कि किस इंसान ने, तुम्हारा और हमारा रिष्टा सदियों से एक जिसारा है, हम तुम्हें कुछ देते रहें और तुम हमसे पाते रहे हो, चाहे वो कपड़ा हो, अनाज हो या फिर पैसा, तुम्हें से किसी एक के बहकावे में आकर तुम लोग, सारा का सारा फूल शहर में बेशने चाते हो, मुझे कोई आपत्ती नहीं है, किन्तु यदि तुम्हें से कोई भी मेरा कर्जदार नहीं है, वो जाकर शहर में फूल बेश सकता है, छोटा, कौन नहीं है हमारा कर्जदार, अरे या इस सारे के सारे लोग कर्जदार हैं, अरे चोटे ठाकर, अब तेरे भी मुँ में जबाना गई का, है, जोग तो खून ही चूसेगा ना, चाहे छोटा हो या बड़ा, हम तो पढ़ना लिखना नहीं जानते हैं, जो तुमने लिखा वो तुम ही समझे, हम तो सिर्फ उस पर अंगूठा लगाते हैं, तुम्ही कैनल, कच नहीं सुनना चाहते, जब तक तुम लोग हमारा कर्ष पुरा नहीं करोगे, सारा का सारा फूल हमारी मंदी ब अना चाहिए, शेहर में नहीं जाेगा, ये ये तुम्हारा किसनी के साथ मिलना जुलना हमें बिल्कुल पसंद नहीं है आज के बाद यदी तुम्हें किसनी के साथ देखा तो तुम्हारी खैर नहीं चुब अधर बेटी यहां के लिए बेटे क्या सच रही हो हमें मैनिक आकी के लिए कुछ करना चाहिए माई बेटी हम चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते हैं ये ठाकरों की घर की रिवास बड़ी अजीब है बेटी ये हमें जानवर समझते हैं जिस तरह से एक जानवर को एक खुटे से बांद दो तो वस वह गस दो गच इदर लिवा दर के दो सकता है उसी तरह से हम ठाकरों के घर की औरते हैं चोघर की चौकट के बाहर कदम नहीं रख सकती है घर की चौकट के बाहर देखने का हग तो सिर्फ मर्दों को है उसमें देखने का अधिकार हमको नहीं है बिटी ये परंपरा तो सदियों से चली आ रही है लेकिन क्यों माई कि हम अपने मन का कुछ नहीं कर सकते मास्टर जी तो कहते थे कि हम सब आजाद है पर ये कैसी आजादी माई किसी पर जुल्म होते देखो तो उसे बचाना सको जो अच्छा लगे उसे मिलना सको माई मुझे ऐसी आजादी नहीं चाहिए मैं लोगों के लिए कुछ करना चाहती हूँ माई मुसे और दुख दिखा नहीं जाता माई हम जाकर भी कुछ नहीं कह सकते बीटी हम तो सब कुस देखते वे भी हमें आखें बंद कलेनी पड़ती है बस अब तो बस इंतजार है उस समय का जबकि इन्हें सद बुद्धी मिले प्रणाम प्रणाम अरे क्या वात है आज खारी हाथ फूल नहीं लए का है न मास्टर जी हमारे गाउं में उद्धै प्रताब नाम का एक जानवर है जो सारे फूलों को खा जाता है ठाकुर ने सक्त मनाई किये हमें फूल शेहर में बेशने की दुश्मान अगर साफ हो तो उसका फन कुछला जा सकता है लेकिन अगर राक्षास हो उसके लिए तो भगवान को अफ़तार लेना पड़े पिसमें तु यहीं बैठ मैं फूल बाले से पिछके पैसे लिग क्याती हूँ जी महीं आ बैस यह सब शिक्षा ना होने का परेडाम है अगर तेरे पूरवज पड़े लिके होते न तो ठाकुर कभी इतना शक्तिशाली ना होता शिक्षा मिलने पर एक बंदर भी मानव की तरह व्यभार करने लगता है और शिक्षा ना मिलने पर मानव का जीवन एक पालतू जानवर से भी बत्तर हो जाता है चानती है रामायन लिखने वाले वालमी की एक डाकू थे अप अरे शिक्षा की देवी सरस्वती तो एक नारी है और नारी ही को शिक्षा ना मिले ये तो सरस्वती का अत्मान हुआ न जब मैं कन्याओं को पाठशाला की ओर जाते हुए देखता हूँ तो मुझे लगता है जैसे सरस्वती देवियां जा रही है मास्टर जी क्या मैं सरस्वती देवी बन सकती हूँ क्यों नहीं शिक्षा की रोश्णी तो मानव जीवन को चमकाने के लिए है किसका जीवन चमका रहे है, Master Ji? तुमारी बिटिया घिस्नी का घिस्नी का घिस्नी का ये घिस्नी नाम बड़ आजीव लगता है तुम इसका नाम बदल के गंगा क्यों नहीं रख देती? गंगा? गंगा के, Master Ji? गंगा इसलिए क्योंकि गंगा पवित्र है मैं तेरा नाम गंगा इसलिए रखना चाहता हूँ ताकि तु अपने गाओं वालों को अज्ञान के अंधिरे से निकाल कर ज्ञान की रोशनी दिखाएगे क्या है संभव है क्यों नहीं अगर एक डाकू अपने युग का सबसे बड़ा संत ज्ञानी बन सकता है तो हमारी घिस्मी ज्ञानी बन सकती है हां अरे शिक्षा की देवी सरस्वती तो एक नारी है और नारी ही को शिक्षा ना मिले ये तो सरस्वती का अत्मान हुआ नहीं जब मैं कन्याओं को पाठशाला की ओर जाते वो देखता हूँ तो मुझे लगता है जैसे सरस्वती देवियां जा रही है मास्टर जी क्या मैं सरस्वती देवी बन सकती हूँ जानमार निकालेंगो हटी बाला जानमार जानमार निकालेंगो हटी वाला जानमार देशी सराव कि मन uniform हटी कि अतनी सब्सक्राइब को अधन सब्सक्राइब माणार जार्टन जाद के हैं जो आसा सब्सक्राइब आ अ अधनम आधने खानला मडेचा ठीक क उनक्राइब आपा माना कुछ आप यह देखो, कितने फूल है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ हम भी कुछ पर सकते हैं क्यों नहीं काखा जरूर पढ़ाएंगे यह लगाँगा तुने गाउ में जो पुस्तकाला खोला है ना उसके लिए मैं पुस्तके लागा हूँ यह बच्चों को पढ़ा भी रही है या जमा करके रख देती है बच्चों को ही नहीं, मैं बढ़ों को भी बढ़ाती हूँ वो कैसे मैंने उनसे कहा थाकुर उन्हें अन्याय और अत्याचार के सवाए कुछ नहीं दे सकता हमें अपने अधिकारों के ले लड़ने के लिए कलेक्टर के पास जाना ही चाहिए क्या बोले बोलो सब तो नहीं लेकिन कुछ लोग तयार हो गए है मेरे साथ देनी के लिए चाहिए अरे ये काम तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था चलो कोई नहीं उर्दू में वह कहवत है ना देर आया दुरस्त आया चाहिए इस काम के लिए तो पूर बढ़ाई की पात रहे मैं चलू चल तू जल रात होने को है जा जा जल्दी जा सेल्दी जाए सेल्दी जाए सेल्दी जाए साब कौन लोग आप चंद्रावा की गासा है यह हमेरा प्रासना पत्र है क्या हो गया साब पढ़ लीजे आपने लिखा कुछ गरती हो तो माफ कर देना ठीक है हम हम आपके गाउं आएंगे और देखेंगे क्या समस्या है आपके क्या एक भी पड़ साला नहीं हो जी नहीं वो क्या है ठाकुर प्रताप साब ने बंद करवा दिया था बहुरा न्याए हुआ हुआ आपकी साब जी साब ठीक है हम एक बार आपके गाउंखा महाने करना पड़ेगा हम जरूर आएंगे हम देखेंगे और कोशिश करेंगे कि आप लोगों की मांगे पूरी हो न्याए आपको मिले जरूर आएंगे दान्याओ कि यह लड़की यहां क्या कर रही है और इसके साथ यह गाउवाले कौन जाने सरकात कोई अपना दोना दोने आए हूंगे यदि इसने मेरे खिलाफ साजिश करने की कोशिश की तो बहुत मेंगा पड़ेगा कि अपने प्रेव कि यहां थाएंगे कि यह आएपके बड़ेग दोने का भी प्लाफ मेंगे रहे जिए बड़ेगा कि अपने चान्या खिए करहें दो करने दो कॉँ़ कि अपने तान्या कि अग्रेटर साब कर आने का समय हो गया तुम्हारी तैयारी हो गई है चली चली करेकर साब आगए हो टिया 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 नमस्ते साब नमस्ते साब गाओं के विकास के लिए सरकार ने तो बड़ी योजनाएं कल्यानकारी ने चलाई है और आपके गाओं को तो देखके लगता है कुछ यहां हुआ ही नहीं और आज की जमाने में इतना पिषड़ा हुआ गाओं और आपकी मांग को देखके लगता है कि इसको तो बहुत पहले पूरा हो जाना चाहिए था क्यों वीडियो साब सबसा कुछ आयता है कि साब जी वही तो हम जानना चाहते कि ऐसा क्यों है एक कहावत आपने सुनी होगी न प्यासा कुएं के पास जाता है कुवा प्यासेक पास नहीं जाता है हम जो प्यासेक होएं के पैस नहीं जा सके उसका कारण गरीबी और अशिक्षित होना चीट कह रहे ही आप और इन सारी चीजों को हम ध्यान में रखते हुए ऐसा सोचे हैं हम यहां आये हुए हैं इसके लिए बहुत पहले भी आपनों उस थोड़ सोचना चाहिए था हमारे साथ हैं बैंक मनेजर साहब नमस्ते साब जी आप लोगों को बैंक से यह मामली कर्च जो होता है वो दिलाएंगे उस पैसे से आप लोग यह गंगा के किनारे के जो जमीन पढ़े हुए हैं इस पर फूलों के खेटी करिए मैं विल्कुल आश्वासन देता हूं आपको बहुत जल्दी हम सरकार से उसके लिए अनमत दिलाते हैं एक बात और निवेदन करने थी आप वहों से इसा है यह जो इस्थित आपकी बनी हुई आपके गाओं की इसके लिए सरकार करते ही जिम्मेदार नहीं है जिम्मेदार आप लोग पूछेंगे कैसे सरकार कोई भी योजना बनाती है कोई विकास की बात करती है तो ग्राम पंचायत के माध्यम से करती है हमें तो यह लगता है कि आपके गाओं की जो इस्थित है और जो बिग्रायल हाल में आप पड़े हैं इसके लिए ठाक और उदय प्रताप सिंगी फुष रोड़े अटका रहा है जी साहब अलेक्टर साब गंगाओर गाओं में चुले कर चले कैसे जी साहब यह गंगा मेरी नाव दुबाने पर तुलीवी है ठाक और उदय प्रताप को अब एक लड़की से टक कर लेनी पड़ेगी कंगा यह टक कर तुम्हें बहुत नहींगी पड़ेगी बहुत नहींगी पड़ेगी हाँ दर इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है गाउवालों के दिलों में ठाकुर का जो डर बैठा है ना उसे निकालना होगा जब तक यह अत्याचार सहते रहेंगे अत्याचारी तो अत्याचार करता रहेगा कान खोल कर सुन लो तुम लोग ना ही यहां कोई पाटशाला बनेगी और ना ही कोई दवा खाना खुलेगा इस काउं का चपा चपा मेरी मिल्कयत है जो कि तुम्हारे पुर्खों ने वर्षों पहले हमारे पुर्खों को बेच दिया था अरे बेची नहीं थी ठाकूर छीन आथा तुम लोगों ने हाँ हाँ छीन लिया था तुम लोगों ने किस नहीं यह जाएंगे पंचायद बिठाएंगे कचहरे के धंकी देति यह प्रधान पर पंचायद बिठाइगी जब प्रधानी हंबार में हाँ, सोषिना परेगा माई, आज गंगा ने पूरे गाहों के सामने बापु के चक्चे छुरा दिये तुमने कैसे देखा गोठे परसे, बापु की हालत तो देखने लायक थी और गंगा, गंगा तो साक्षाद चंडी बनी हुई थी, साक्षाद चंडी शार्दा, तुम अपने बापु के हार पे खुशी मना रही हो नहीं माई, मैं सच्चाई के जीत होते देखकर खुशी मना रही हो काश, मास्टर जी ने मुझे भी इतना सिखा दिया होता तो मैं भी अपना सर उठा कर अपना हक मांग लीती और नहीं मिलता, तो छीन लीती नहीं बेटी, अच्छे बुच्चे ऐसी बाते नहीं करते हैं आज़ा, चब मास्टर जी ने कहा है कि ठाकुर हमें यहां से बिलकुल नहीं निकाल सकता और तो और मास्टर जी ने ये भी कहा है कि हमें घबरानी की कोई जरूरत नहीं है वो जमाना गया जब लोग डर के मारे अपने घर में घुश जाते थे अब हम सब को मिल जूलकर रहना चाहिए हैं बिलकुल मिल जूलकर रहना चाहिए कलेक्टर साब के दोरे के बाद तो हमें घबरानी की जरूरत है नहीं और तो और बैंक भी हमारा साहता करने के लिए पूरी तरह तयार हो गया है अब हमें वक्त बिल्कुल बर्बाद नहीं करना चाहिए कर सुबे से ही हम सब जाकर गंगा किनारे फूलुगाना शुरू कर देंगे है ठीक है अब है जिते अब है जिते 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 ठाकुर शाब के घुंडों ने मास्टर साब को बहुत पॉर मारा है क्या? जिते लोग अपने काम से लो मैं आदीम जो कली क्या मस्टर जी मस्टर जी मस्टर जी मस्टर जी तुम्टर था इन अ? खंगा तुम्लोग तुम्लोग या तो चिंता मत कर बेटी ये तो ये तो शरीर की चोटे हैं वक्त के साथ ठीक हो जाएंगे लेकिन लेकिन ये चोटे इस बात का प्रमान है कि ठाकुर ठाकुर घाबरा गया है एक बात हमेशा याद रखना बेटा जो अपने साथ अंग रक्षक रखते हैं न वो बहुत ही दर्फोक होते हैं अंग रक्षकों के सहारे लड़ते हैं लेकिन हमारी जो लड़ाई होगी वो अत्वत होगी मगर हम लड़ेंगे कैसे मार्चु जी हमारे पास तो हत्यार है नहीं हत्यारों से तो बिटा कायर लोग लड़ते हैं एक दूसरे का खुन बाते हैं और सो जाते हैं हमारी जो लड़ाई होगी न वो अशिक्षित समाज और कलम के बीच होगी हत्यारों से लेज सिपाही मैदाने जंग में मात खा सकता है लेकिन कलम का सिपाही जिन्दगी में कभी मात नहीं खाता यह बात याद रखना वी तुम जाओ गहां में जो कारे शुरू किया है उसे प्रूरा करो जाओ हाँ रुक मैं भी तिरे साथ चलता हूँ अभी तो खिसनी नहीं आई जा तो बेटा देच चाके अभी तेरी वेटी खिसनी का है थोड़ा तपन लिख क्या लिया समझने लगे कि था कुछ से चक्कल लेगी निकाल उसे निकाल अरे कहां जा रहा है बहार निकल तो चलाग अरे कहां जा रहा है बहार निकल तो चलाग अरे का पुस्तकाल है ननोक बनेंगे ए ए बिदिया देख देख अपनी आखों से देख अपनी बेगी घिस्ती से का देना अगर आज के बाद से उससे कभी भी जागों से चक्कल लेने की कोशिस की तो इसको अंजाम बहुत बुदा होगा चलाओ जाज आज देख घटान मैं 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 पोची ? माई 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 तहा काष़िशे लीओर नहीं जा सकती मै तहा काष़िवी नहीं जह सकती माई ! बाई, बाई, बाई! जिस्ऴी प्राठी ने जन्म लिया है उसे एक न एक दिन तो प्राण प्याग नहीं है अपनों के जाने का दुख होता है होना भी चाहे है क्योंकि हम इंसान हैं हमारे सीरे में दिल है जो अपनों से मिलकर खुश होता है और बिछोड़कर शोक अकुल होता है लेकिन बेटी शोक का अंधेरा इतना घना भी नहीं होना चाहिए कि आशा के सूरज को निकली नहीं ना दे यह तो यह तो ललाई की शुरुआत है तुरे मत मत हाना मैं और मेरा क्यान सदा तेरे साथ है थाकूर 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 उट थाकूर साहब तो है नहीं जो कुछ भी हुआ मस्टर जी उसका हमें खेब है अपने अपने पती को समझाओ थाकूराएं इस तरह हां गरीबों पर अत्याचार करना यह कहां की इंसानियत है कलको कलको अगर यह लोग थाने चले जाएंगे तो पता है थाकूर का क्या होगा जानती हूँ इसके दिए मैं आप सब से क्षमा मांगती हूँ गंगा वेटी तुम थाने मत जाना मैं इनको समझाओंगी मैं तुम ही वचन देती हूँ कि अगर इस गाउं में खून बहेगा तो हमारा गाउं वालों की खून का एक भी कत्रा नहीं बहेगा चले चले अच्छा तो मास्टर अब तुम खुल कर सामने आ गए हो मैं तुम्हें धंकी नहीं दे रहा हूं ठाकुर लेकिन आगा जरूर कर रहा हूं कि जमाना बहुत तेजी से बदल रहा है पूरे भारत वर्ष पर छाए अंग्रेजों को ख़देड़ा है इन गरीबोंने पूरे पचास साल हो गया उनसे अपनी आजादी को लिये हुए ताकुर तुम्हें भी अब अपने जल्म और गुलामी के सामराज को खत्म करना होगा नहीं तो बहुत बच्चता होगे समय की शक्ति और बदलाओ को तुम जानते नहीं हो तुमने इन गरीबों पर हाथ उठाया है अगर ये तुम पर हाथ उठाय तो अस्तर बहुत हो गया तेरा भाशन जाकर तरे गाउवालों को सुना यदि इसके बाद कुछ किया सारे गाउं को जलाकर रख कर दूगा समझे भगवान का दिया सब कुछ तो है हमारे पास जानता हूं इसमें कौन से नहीं बात है ये इस तरह भी सो सकते हैं कि जिस जमीन के लिए आप ये सब खून खराबक कर रहे हैं क्या वो सब हम अपने साथ ले जाएंगे अपने पुर्खों से जाके पुछो ये सब जमीन जायदाद अगर हमारे पुर्खे नहीं चोड़ कर जाते तो दाने दाने को महताज हो जाते वो सब हमारा है कहां हरे वो सब तो उन करीबों का है मैं कहती हूँ लोटा दीजे उन्हें उनका हक बस शंती बस शंती मैं दो-दो मैदानों में एक साथ जंग नहीं लड़ सकता हजार बार कहा है अपना मुँ बंद रखा करो हजार बार कहा है मैंने भे मामले में तकल मत दिया करो अब एक भी शब्द बोली तो गला दवा दूगा तुम्हारों मैं आपको पता है मेरा टांसफर हो गया है क्या मेरा टांसफर हो गया ज़रू ठाकर नहीं करवाया होगा ठीक कर रहें आप उसकी पहुंच ऊपर थग और आप लोगों के लिए भी मेरे एक सुझाव है आप लोग भी चुनाव लड़िये आप में से कोई चुनाव लड़िये सबसे पहले उसको प्रधान की कुरसी से आप हटाईए उस कुरसी प्रकभ्या करिये पहले आप और एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिये बहुत चालाक भी है पहुच भी उसकी है तो इसको बहुत होश्यारी से करेंगे आप लोगों पता है आपको आप लोगों की शेकायत तो पुलिस में भी करसुका है अगर कुछ उल्टा सीधा हुआ न सब गबल हो जाएगा मस्टर जी आप विशेश रूप से इन लोगों के लिए भियान रखें और बहुत होश्यारी से कुछ करिए चुनाव लड़िये चुनाव लड़ेंगे लेकिन हमारा उम्मीदवार कौन होगा मेरे विचार से ठाकूर साब के सामने मास्टर जी आपको खड़ा होना चाहिए अहां मास्टर जी अरे नहीं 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 पेटा मैं जिंदगी भर शिक्षा बाटते आया हूँ जाकर वोट मांगने का काम मुझसे नहीं मास्टर जी आपको नहीं करना पड़ेगा यह हम सब लोग कर लेंगे देखो बेटा जिस काम के लिए मेरा दिल गवारा नहीं करता वो काम मुझसे बिलकुल है अच्छा देखो काका सबसे बुज़ूर्ग है हम काका से पूछ लेते हैं काका हमारा उम्मीदवार कौन होना चाहिए गंगा बस यह तैयो नहीं गंगा हमारी उम्मीदवार है और हम चुनाव लड़ेंगे लेकिन एक बुरी खाबर है बैंक ने हमें करजा देने से इंकार नहीं किया उन्हें जमानँ चाहिए आठीक काल रखोगे क्या हम अपना सबकुछ रखरेंगे गाए भैस सबकुछ है न हाँ हवाई हाँ हम रही हाँ कि अब आपका इंदेसर सुबहे से कर रहें यह सारे मवेशी गाउवालों के हैं आपने कहा था कि जमानत के बेगर आप कर्स नहीं देंगे तो आप इनहीं ले ले लिजे और हमें कर्स देदीजे बैंक में मवेशी गिर्वी नहीं रखते जाते हैं तो तुम भी ठाकुर के बैकावे में आ गए या डर गए उससे जो हमें टाल रहे हो ऐसी बात नहीं है मास्टर जी देखो वीटा ये ये गाउवाले ठाकुर के सताय हुए है लेकिन अब अब इनमें जागरूपता आ गई है ये उसकी गुलामी को छोड़कर अपने पैरों पर खड़ा होना चाहते हैं सरकार बिरोधी पारटी भी चुनाव मैदान में उतर आई है गंगाखो मसाल चुनाव निसान मिला है और हां सरकार बैंक ने कर्ज भी देना स्युकार कर लिया है सरकार कहिए तुम इद्वार ही गाइब करा दूँ न रहेगा बांस न बजेगी बांस दी नहीं चुनाव के दरान कोई कड़बड़ी नहीं होनी चाहिए वरना पकड़े जाएंगे चुनाव आराम से हो जाने दो नतीजा हमेशा की तरह हमारे ही पक्ष में रहेगा और हां जेस दिन हम जश्न मना रहे होंगे उस दिन एक छोटा सा पटा का गंगा को भी लग जाए थो समझ गया सरकात समझ गया मतलव साप भी मज जाए और लाठी भी ना टूटे साथियो प्रधान बनकर काम की दिन्मेदारी उठाना कोई बच्चों का खेल नहीं है अरे कोई भी और चाहे कितनी भी पड़ी लिकीतियो नहो प्रधान का काम नहीं सभाल सकती जिस इंसान का पेट भरा हुआ हो वो भूकों की समस्या क्या जाने वो भूक को न समझ सकता है न उसे मिता सकता है अरे हवेली में रहने वाले खास पूस की जोपड़ी और मित्टी की दिवारों का चलन क्या जाने साथियो मैं उर्थ वट व्रिश की तरह हूँ जिसकी छाया में आप लोग अपने जीवन की भकान मिटा लेते हो थोड़ा सुस्ता लेते हो मैं हमेशा से आप लोगों का काम करते आया हूँ और करता रहूंगा क्या थाकुर कभी दो मील चलकर पानी लाने गया है वो क्या जाने प्यासे की प्यास उसे तो अपने घर में पानी मिलता है हमें अपने घरों में पानी लाना है पाच्छाला खुलवानी है दवा खाना खुलवाना है यह कल की लड़की किसली अरे जिसे ठीक से बोलना तक नहीं आता हर वो सुविधा जो हमारा हक है वो हमें मिलनी चाहिए और मिल नहीं रही उसका कारण बस एक है ठाकुर उदैग प् शक्ति आसरमी नहीं को चत दोड़की कि फच्ञव में का प्त्धर बना बैठा है थाकुर बहुत शक्ति श्रीओ इसे करिकलाब हमारी घंगा मजंशनी ही हुए संब मेरे साथ भ110 अंगें हम गंगा प्रदा बनाएंगे अचैंघी फॉतगर द्раж लुल दी गए हमाग कर च Cayce धुम दुम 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 रहित इक्राब दिर्दाबार चीट कई भाई जीट कई गई गव्या भाई भाई जीट गई बैटो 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 मुबारा को गंगा मास्टर साथ तो कमाल हो गया पहली बार इस गाउं में एक लड़की प्रधान का चुनाव कीद गई जहीं मास्टर साथ मास्टर जीट ये तो सब आपकी ग्यान और आश्टर साथ है नहीं पगली ये सब तेरी मेनत और हिम्मत करती जाए मेरी भगवान से प्रात्मा है कि आजादी के पचासवे वर्ष में इस देश का हर मजलूम तेरी तरह जाए आज मैं बहुत खुश हूं माई गंगा ने चिनाव जीत लिया शार्दा ये मत भूल कि उसकी जीत तेरे पिता की हार है तुम ऐसा क्यूं सोचती हो माई बापू की हार तो सच्चाई की जीत है और मैंने कहा था ना माई कि सच जीतेगा अब देखना काउ का नक्षा कैसे बदलता है देख रही हूं मैं बेटी इस हार से तेरे पिता को जानवर बनते वे मुझे टर रहे कि कहीं सच मुछ इस काउ का नक्षा शम्शान में न बदल जाए प्रधान का काम संभालने से पहले मैं माई से आशरवात देना चाहते हूं हाँ, जरूर, बलकि हम सब तुम्हारे साथ चलते हैं उस महानातमा का आशरवात तो हम सब के लिए बहुत आवश्यक हैं सरकार, अरे अरे तो यह चिंदारी है शोलावने इससे पहले हमें कुछ करना चाहिए कि इस समय तो वो गाउवालों से घीरी रहती है आज वो एक जराखेली मिल सकती है कहाँ? गंगा की दरी मुझे कुछ नहीं सुनना है उसके बारे में जाओ जो करना है करो, जाओ माई, जाओ मारी गंगा को खत्रा है क्या क्या रहे है तु बेटी माई मैं अपनी खानों से संकर आई हूँ बापू के आदमी उसे मार डालेंगे मैं सच्चाई को मरते नहीं देख सकती माई मेरा क्या है माई एक विद्वा जिए या मरे कोई फरक नहीं परता पर अगर गंगा मर गई तो पुरा गाउ ही कतम हो जाएगा माई तो इस चामेले में मत पड़ विटी तु इसको चामेला कह रही हो अगर मैंने गंगा को बचा लिया तो मेरे जीवन को अर्थ मिल जाएगा माई शायद तु ठीक है रही है विटी मैंने भी गंवालों को बचन दिया है उसे भी तो निभाना जरूरी है ना ले इससे तु अपने आपको अच्छी तरह से ठक ले देख बेटा या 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 हुआँ मैं हुए हुट 0 हुए यु मेरे सुल काज को हागवी इना काम अगी मुघ를 कर दो चुछो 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 गैं चुछो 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 जाए भात भात माजची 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 गॉंका मेरे पापु के भेजी हुए गुंडे जो तुझे मारने आयते मेरे लिए अपने आपको मैंने तो सच्चाई को बिचाया है मुझसे सच्चाई को खुन होते नहीं देखा गया मैरे मिसे लिए मैने चल चलो अभी चलो लेका चलो बहुत हमेरा ले आपको अग आपको मेरा इस खूर को मैने दीज colum मैंस्ट जी यह त्यूर अच्छा यह क्या ते करा नंं आपका पे लेडी चलो नहीं जाओंगी व Ó जेल है मुझे तो इस खोले में रहना आए तॉम लोगों के साथ चीक है शुआ है लेकिन अप्यो चलना करेगा खेल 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 अजय खेल चाहा चाल को ए हो कर्गार ओ ठकॉर बाहर आओ किस ने किया है किस ने किया है मैं उसका उकूर पी जाओगा आप ही कि आदमियों ने किया है आपके इशारे पर इधरे एहंकार का नहुना है ठकॉर तेरी लाठिया अब तेरा ही खून बहाने लग गई है कभी-कभी आदमी उस कुए में खुद गिर जाता है जो वो दूसरों के लिए खोथता है एक बात पुछू बापू यह सब क्यों है किस के लिए है राजा अगर प्रजा को मार ही डाले तो राज किस पर करेगा यह सब गाउवाले आपकी छतर चाया में है आपको इनकी रक्षा करनी चाहिए और रक्षा के अगर भाक्षक बन जाए तो दुनिया ही कदब हो जाएगी बापू इनकी रक्षा कीजे बापू इनकी रक्षा कीजे रक्षा कीजे बापू इनकी रक्षा कीजे बापू मास्टर जी तुने बहुत सुनी किये गाउं गया, मैं अपनी रोडिवादी परंपराव में अंधा हो गया था, लेकिन अब मेरी आखें खुल गई है, आप लोट आई है मास्टर जी आप लोट आई है, मुझसे जादा इन गाउवालों को आपकी जरूरत है मास्टर जी, दे मुझसे गाउन को दिखाते है वोजा क्ष्पा करें, मुझसे वोजा का? बिटिया, वो जगा अहुत अच्छी है उहुत अच्छी वहाँ चारो तरफ खुशिया ही खुशिया है सब एक बराबर कोई भेदभाव नहीं वहाँ भूक नहीं लगती प्यास नहीं लगती वहाँ ठाकुर नहीं है और नहीं ठाकुर के जुल्ब वहाँ चड़ियां भजन गाकर उठाती है और परियां लोरी गाकर जुलाती है माने कुछ सपने देखे थे आजादी के और जाने क्या क्या ये आजाद हुए पर मा के सपने कितने सच हुए मुझे नहीं मालूम पर वो सपने एक छोटी सी आशा दे गए हर गंगा के आशों को मुस्कान में बदलने की आशा आशों की हर भून से एक फूल खिलने की आशा ये खिलने की आशाद रसे आशाद और भून झाल झाल कर दो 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 अ